नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Khan sir समेत अन्य के खिलाफ दर्ज हुआ मामला। Bihar के विभिन्न जिलों में जल्द ही खुलेंगे विकास के नए रास्ते। Bihar वासियों को फिलहाल Kankani से नहीं मिलेगी राहत। Buxar में संदिग्ध परिस्थितियों में छह लोगों की गई जान। वेस्टइंडीज के खिलाफ घरेलू सीरीज के लिए भारतीय टीम की हुई घोषणा। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Khan sir समेत अन्य के खिलाफ दर्ज हुआ मामला। NTPC रिजल्ट को लेकर भड़के परीक्षार्थियों ने बीते कुछ दिनों से किस तरीके से Bihar के अलग अलग जिलों में विरोधाभास दिखाया है, वो आप सभी इससे वाकिफ होंगे। हालांकि प्रशासन को इस बात का शक है कि छात्रों के गुस्से को हवा देने का काम कुछ कोचिंग संस्थान ने खूब किया है, जिसमें एक नाम Khan sir का सामने आया है। सोशल मीडिया पर बहुचर्चित Khan sir अब इन्हीं कारणों के कारण कानूनी पचड़े में फंसते नजर आ रहे हैं। दरअसल Khan sir समेत सभी नामजद टीचरों और अन्य कोचिंग संचालकों पर आरोप है कि उन्होंने हंगामा और प्रदर्शन के लिए परीक्षार्थियों को उकसाने का काम किया है, जिसके बाद ही Khan sir के साथ साथ कुल छह टीचर और सोलह छात्रों के खिलाफ राजधानी के पत्रकार नगर थाना में नामजद मामला दर्ज किया गया है। इसकी पुष्टि हो गई है। VTR में बाघों की बढ़ती संख्या उत्साहवर्धक। वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में बाघों की संख्या में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। मिली जानकारी के अनुसार वर्तमान समय की बात करें तो वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में नेपाल के चितवन से भी जानवर खूब आ रहे हैं, जिसको देखते हुए वन विभाग बेहद उत्साहित है। पिछले पंद्रह साल में इक्कीस बाघों की जान जाने के बाद से वन विभाग के ऊपर प्रश्न चिन्ह खड़ा हो गया था। टाइगर रिजर्व के अंदर सक्रिय शिकारी तस्कर और VTR के बीच से गुजर रहे रेल लाइन के साथ बाघों की आपस में वर्चस्व की लड़ाई बाघों के लिए अहम साबित हो रही थी। हालांकि VTR के अंदर से गुजरी रेल लाइन के दोनों तरफ दीवार उठा दी गई है। इस वजह से रेलवे ट्रैक पर जानवरों के जान गंवाने का सिलसिला थम गया है, लेकिन अभी दूसरी संकट VTR के ऊपर से टली नहीं है। हाल ही के दिनों में एक गैंडा चितवन से वाल्मीकि नगर आ गया था, जिसकी सुरक्षा के लिए वन कर्मियों को लगाया गया है। गैंडा के रहने के लिए बोमा का निर्माण भी करवाया गया है। Bihar वासियों को फिलहाल Kankani से नहीं मिलेगी राहत। Bihar में भी लोगों को ठंड से राहत मिलने की कोई उम्मीद नहीं है। प्रदेश में 10 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही पछुआ हवा से Kankani के साथ ठंड बढ़ गई है। मौसम विभाग का कहना है कि आने वाले दिनों में रात के तापमान में चार डिग्री तक की गिरावट हो सकती है। इससे Kankani के साथ ठंड का प्रभाव बढ़ जाएगा। यह भी बताया गया है कि दक्षिण पश्चिम और दक्षिण मध्य भागों में एक दो स्थान पर हल्के से मध्यम स्तर का कोहरा छाया रहेगा। इधर मौसम विभाग की माने तो प्रदेश में पछुआ और उत्तर पछुआ हवा का प्रवाह सतह से एक दशमलव पांच किलोमीटर ऊपर तक बना हुआ है। इसकी रफ्तार आठ से दस किलोमीटर प्रति घंटे की है। इधर बुधवार से ठंड और भी बढ़ गई है। ऐसे में मौसम विभाग का कहना है कि प्रदेश में अगले पांच दिनों तक मौसम पूरी तरह से शुष्क रहेगा। साथ ही ये भी कहा गया है कि रात के तापमान में दो से छह डिग्री तक की गिरावट दर्ज की जा सकती है। Bihar के विभिन्न जिलों में जल्द ही खुलेंगे विकास के नए रास्ते। Bihar में इन दिनों लगातार एक्सप्रेसवे बनाने का काम हो रहा है, जिसको लेकर ही सर्वे का काम किया जा रहा है। इन सब के बीच Bihar वासियों के लिए केंद्र सरकार ने एक और शानदार प्रोजेक्ट को स्वीकृति प्रदान कर दी है।
केंद्र सरकार ने वर्तमान वित्तीय वर्ष में Buxar मोहनिया नेशनल हाईवे सड़क के लिए मंजूरी दे दी है। इस परियोजना के पूरा होते ही जहां Bihar के विभिन्न जिलों में विकास के नए रास्ते खुलेंगे, वहीं साथ ही साथ दो प्रदेश यानी कि Bihar उत्तर प्रदेश का भी जुड़ाव संभव हो सकेगा। इसके बन जाने से Buxar से मोहनिया के रास्ते बनारस की दूरी कम हो जाएगी। सबसे खास बात यह है कि इसके लिए भूमि अधिग्रहण का काम शुरू हो गया है। Bihar की दूसरी रेल सुरंग बनकर हुई तैयार। Bihar की दूसरी रेल सुरंग मुंगेर के जमालपुर भागलपुर रेलखंड के बीच में बनकर तैयार हो गई है। ये रेल सुरंग मुंगेर की गौरव गाथा को प्रस्तुत करेगी। इसके प्रवेश और निकास दोनों द्वार पर साइड वॉल बनाया गया है। इन दीवारों पर कैनवास के साइज देकर जिले के ऐतिहासिक धार्मिक धरोहर को चित्र के माध्यम से प्रस्तुत किया जाएगा। उम्मीद है कि 28 जनवरी को मुख्य संरक्षा आयुक्त सुरंग की जांच करेंगे। जांच के एक सप्ताह के बाद ही नई सुरंग से ट्रेनों की आवाजाही शुरू होने की पूरी पूरी उम्मीद जताई जा रही है। चित्र में जहां हवेली, खड़गपुर झील, कृष्ण सेतु, मुंगेर गंगा पुल और कष्टहरनी घाट, भीम बांध, मुंगेर का किला, चंडिका स्थान जैसे दर्जनों ऐतिहासिक धरोहर को दर्शाया गया है। Buxar में संदिग्ध परिस्थितियों में छह लोगों की गई जान। Buxar में बीते दिन संदिग्ध परिस्थिति में छह लोगों की जान जाने की खबर सुनने के बाद अचानक से अफरा तफरी का माहौल देखने को मिल रहा है। इतना ही नहीं, खबरों की माने तो दो लोगों के बीमार होने की जानकारी भी निकल करके सामने आई है, जिनका इलाज फिलहाल चल रहा है। गांव वालों का आरोप है कि जहरीली शराब पीने के कारण इन लोगों की जान गई है। वहीं डीएम अमन समीर ने कहा है कि जहरीली पदार्थ का सेवन करने से जान जाने की बात सामने आई है। पोस्टमार्टम होने के बाद ही सही कारणों का पता चलेगा। मामले की जांच फिलहाल चल रही है। दरअसल हुआ कुछ यूं कि बुधवार की रात में गाँव में ही एक जगह पार्टी हुई थी, जहां पर गाँव के कई लोगों ने शराब पी थी। गणतंत्र दिवस पर ShivdeepLande ने जीता दिल। बीते दिन गणतंत्र दिवस के मौके पर सुपर कॉप के नाम से मशहूर आईपीएस अधिकारी ShivdeepLande एक बार फिर से मीडिया की सुर्खियों में बने रहे। कारण रहा कि कोसी क्षेत्र में डीआईजी ShivdeepLande को खुद झंडोत्तोलन करना था, लेकिन उन्होंने इसके लिए खासतौर पर 80 साल के एक बुजुर्ग महिला को बतौर अतिथि आमंत्रित किया था। उन्होंने सीता देवी नाम की इस महिला के साथ झंडोत्तोलन किया। डीआईजी के इस पहल को देखकर लोग काफी ज्यादा खुश नजर आए। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि दियारा क्षेत्र के रहने वाली सीता देवी विधवा है और उनकी देखभाल करने वाला कोई नहीं है। डीआईजी ShivdeepLande गणतंत्र दिवस पर खुद उनके घर गए और उन्हें अपने साथ लेकर समारोह स्थल पर पहुंचे। डीआईजी ने सीता देवी के साथ मिलकर झंडोत्तोलन किया। Kosi Mathura से Guwahati अब दूर नहीं। Bihar सरकार और केंद्र सरकार के स्तर पर Bihar और अन्य राज्यों से कनेक्टिविटी विस्तार को लेकर के लगातार कई योजनाएं चलाई जा रही है। यही कारण है कि वर्तमान समय में Bihar में एक्सप्रेसवे से लेकर मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी को प्रोत्साहन दिया जा रहा है। इसके साथ ही रेलवे भी अपनी सुविधाएं बढ़ाने के साथ ही संपर्कता के लिए विशेष कार्य योजना भी आगे बढ़ा रहा है। इसके तहत लगभग 206 किलोमीटर लंबे सकरी निर्मली और झंझारपुर लौकहा बाजार और सहरसा से फारबिसगंज में आमान परिवर्तन का कार्य चल रहा है, जिसमें एक है सकरी निर्मली झंझारपुर लौकहा बाजार और सहरसा फारबिसगंज आमान परिवर्तन परियोजना। इसके अंतर्गत तुमरिया घोघरडीहा के करीब 11 kilometre rail line, Ghoghardiha Nirmali के करीब में 11 किलोमीटर की रेल लाइन और ललित ग्राम नरपतगंज फारबिसगंज की उनतीस किलोमीटर की रेल लाइन इस काम को साल 2022 में पूरा किए जाने की संभावना जताई जा रही है।
Twitter पर किशनगंज का AMU कर रहा है ट्रेंड। सोशल मीडिया पर अक्सर कई चीजें ट्रेंडिंग में आ जाती है, जो कि सभी लोगों की नजर में भी आ जाती है। इसी कड़ी में Twitter पर आज सुबह से ही Bihar के किशनगंज स्थित अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय ट्रेंड कर रहा था। इसके बाद से यह सवाल उठने लगे कि आखिर इस ट्रेंड का कारण क्या है। तो हम आपको बता दें कि सुबह से ही अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के सोशल मीडिया पर ट्रेंड करने का कारण इस यूनिवर्सिटी में एक दशक बाद भी पढ़ाई शुरू नहीं होना है। यही कारण है कि hashtag fund for AMU Kishanganj के नाम से हो रहे ट्रेंड में विश्वविद्यालय के ब्रांच के निर्माण में हो रही देरी और फंड नहीं होने को लेकर युवा छात्रों द्वारा अपनी नाराजगी जाहिर की गई। छात्रों ने मांग की है कि विश्वविद्यालय की इकाई शुरू कराने के लिए सरकार तत्काल फंड जारी करे। पहले छवि धूमिल करने के आरोप में भाजपा ने दिखाया बाहर का रास्ता, वहीं अब दो नेताओं को लिया अपने साथ। Bihar भाजपा की छवि खराब करने का आरोप लगाकर भाजपा नेतृत्व की तरफ से ही नौ नेताओं को छह साल के लिए निष्कासित करने का फैसला सुनाया गया था, लेकिन बीते दिन इनमें से दो लोगों के लिए भाजपा ने खुद ही अपने दरवाजे खोल दिए, जिसकी जानकारी प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल ने दी है। संजय जायसवाल की माने तो पार्टी के अन्य नेताओं को छह साल के लिए निष्कासित किया गया था। प्रदेश अध्यक्ष ने पत्र में कहा था कि ऐसे सभी नेता एनडीए प्रत्याशी के खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं, जिससे एनडीए के साथ साथ पार्टी की छवि भी धूमिल हो रही है। ये पार्टी अनुशासन के विरुद्ध कार्य है, लेकिन अब भाजपा नेतृत्व बारह अक्टूबर दो हजार बीस के उस पत्र को खुद ही भूल गई है और राजेंद्र सिंह और पालीगंज के पूर्व विधायक डॉक्टर उषा विद्यार्थी को भी डॉक्टर संजय जायसवाल ने पार्टी ज्वाइन करवाया है। Khan sir के समर्थन में आए पूर्व CM Jitan Ram Manjhi. Social media पर अपने पढ़ाने के अनोखे अंदाज के लिए चर्चित रहे Khan sir अब विवादों में फंसते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि उनके खिलाफ जहां पूरा प्रशासन नजर आ रहा है, दूसरी तरफ Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी उनके ही पक्ष में खड़े नजर आ रहे हैं। यही कारण है कि हम सुप्रीमो जीतन राम मांझी ने Khan sir का पक्ष लेते हुए कहा है कि जिस तरह से Khan sir के खिलाफ मामला दर्ज किया गया, उसे स्थिति और बिगड़ सकती है। लोकप्रिय टीचरों के खिलाफ मामला दर्ज करने के बाद इस अघोषित आंदोलन को और ज्यादा भड़का सकता है। उन्होंने अंदेशा व्यक्त किया है कि Khan sir के मामले में स्थिति और खराब हो सकती है। इस दौरान मांझी द्वारा परीक्षार्थियों द्वारा किए गए हिंसा और तोड़फोड़ को गलत बताया गया है। उन्होंने लिखा है कि संविधान में हिंसा और तोड़फोड़ का अधिकार किसी को नहीं है। Mouni Roy ने बॉयफ्रेंड सूरज नाम्बियार के साथ रचाई शादी। टेलीविजन की पॉपुलर एक्ट्रेस Mouni Roy ने 27 जनवरी को long time boyfriend Sooraj Nambiar के साथ सात फेरे ले लिए। मौनी ने शादी दुबई में नहीं बल्कि गोवा में की है। मौनी की शादी के मंडप की तस्वीरें अब सोशल मीडिया पर लगातार तेजी से वायरल हो रही हैं। मौनी ने जिनसे शादी की है, सूरज की अगर हम बात करें तो सूरज दुबई के एक बिजनेसमैन है और मौनी की उनसे पहली मुलाकात साल 2019 की न्यू ईयर पार्टी के दौरान हुई थी। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि Mouni Roy ने आज साउथ इंडियन स्टाइल में सूरज नाम्बियार के साथ जीवन भर उनका साथ निभाने का वचन दिया है। सामने आई तस्वीर और वीडियो में Mouni Roy और सूरज नाम्बियार मंडप में देखे जा सकते हैं। देश भर में कोविड 19 के पॉजिटिविटी रेट में हुई बढ़ोतरी। देश भर में कोविड 19 प्रभावितों की संख्या में लगातार उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार भारत में पिछले 24 घंटे के दौरान कोरोना संक्रमण के दो लाख छियासी हजार तीन सौ चौरासी नए मामले सामने आए हैं, जबकि पांच सौ तिहत्तर लोगों की जान चली गई है। इसके बाद देश में कोरोना के एक्टिव मरीजों की संख्या बढ़कर बाईस लाख दो हजार चार सौ बहत्तर हो गई है। वहीं कोरोना का पॉजिटिविटी रेट सोलह फीसदी से बढ़कर उन्नीस दशमलव पांच फीसदी हो गया है। पिछले चौबीस घंटे के दौरान चौदह लाख बासठ हजार दो सौ इकसठ लोगों का कोरोना टेस्ट कराया गया। अब तक देश में बहत्तर करोड़ इक्कीस लाख लोगों का कोरोना टेस्ट कराया जा चुका है। इससे पहले बुधवार को कोरोना वायरस के दो लाख पचासी हजार नौ सौ चौदह नए केस सामने आए थे और छह सौ पैंसठ लोगों की जान गई थी। वेस्टइंडीज के खिलाफ घरेलू सीरीज के लिए भारतीय टीम की हुई घोषणा। बीसीसीआई ने आगामी वेस्टइंडीज के खिलाफ वनडे और टी ट्वेंटी सीरीज के लिए भारतीय टीम की घोषणा कर दी है। All India senior selection committee ने अठारह सदस्यीय टीम की घोषणा की। चोट से उबरकर रोहित शर्मा की टीम में वापसी हुई और वहीं कप्तानी की जिम्मेदारी वो संभालेंगे। केएल राहुल टीम के उपकप्तान होंगे। इसके बाद भारतीय टीम मैदान में उतरने वाली है। वहीं भारतीय टीम जिन ग्यारह खिलाड़ियों के साथ मैदान में उतरेगी उसमें रोहित शर्मा कप्तान, केएल राहुल उपकप्तान, ऋतुराज गायकवाड़, शिखर धवन, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, ऋषभ पंत, सूर्यकुमार यादव, दीपक हुड्डा, शार्दुल ठाकुर, यजुवेंद्र चहल, दीपक चाहर, कुलदीप यादव, वॉशिंगटन सुंदर, रवि बिश्नोई, मोहम्मद सिराज, प्रसिद्ध कृष्णन, आवेश खान का नाम शामिल है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है काजल कुमारी, अजीमा फिरदौस, रंजन कुमार, डेविड कुमार, ज्योति कुमारी, चंदन यादव, शशिकांत कुमार, रमेश मंडल, संदीप कुमार, शंकर मुखिया, सतीश कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार, आपके अनुसार NTPC रिजल्ट के कारण छात्रों की तरफ से किए जा रहे विरोध प्रदर्शन को देखते हुए कोचिंग संचालकों के खिलाफ मामला दर्ज करने का फैसला सही है या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।